ये गाड़ी जो हम लोग के पास आ जाइए, बिल्कुल ये कह सकते हैं कि समुंदर में नहा के बिल्कुल नमकीन हो गई हो। तो ये ये दीघा से गाड़ी आई है और पाँच छः दिन तक वहीं पे थी और समुंदर के किनारे पे थी। तो इस पर एक तरह से पूरा वो सॉल्टी वाटर इसके सरफेस के ऊपर डिपॉजिट सा हो गया है। तो ऐसा ऐसा लग रहा है जैसे ब्लैक ब्लैक कलर के ऊपर एक वाइट सा कुछ परत सा जम गया, वो सॉल्ट सॉल्ट दिख रहा है। तो बेसिकली ये वाश से तो नहीं जाएगा। हम लोगों ने सजेशन किया कि सजेशन दिया कि हमारा एक जो 12 स्टेप प्रोग्राम है उसको आप लीजिए तो फिर ये बिल्कुल रिस्टोर हो जाएगा, सरफेस भी क्लीन हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। तो फिर हमारे जो पहले से पहले से हमारे कस्टमर है वो कन्विंस हुए, हम वो हम लोगों का काम जानते हैं। तो अब गाड़ी वॉशिंग में गई है, अब ये वॉशिंग हो रहा है। तो वॉशिंग में भी इस पर काफ़ी हम लोगों ने डिफरेंट तरह से इसको वॉशिंग किया और ये भी वॉशिंग हो रहा है। तो बेसिकली जैसे चक्के वगैरह के अंदर अंदर बिल्कुल वो सॉल्टी वाटर चला गया है तो उसको भी एक अलग तरह से क्लीन करना पड़ा। और जहाँ तक, जहाँ दूर दूर तक, जहाँ पे भी जहाँ तक पॉसिबल था उसको हम लोगों ने सॉल्टी इसको निकाला है। और अभी तो काफ़ी आप आउटपुट देख सकते हैं, आउटपुट इज़ गुड. अब गाड़ी को हम लोग पॉलिश के लिए ले लेके जा रहे हैं अपने ceramic and polishing and P P F zone पे। तो अब ये गाड़ी polishing के लिए लग गई है। एक बार फिर से मैं आपको दिखाता हूँ कि वॉश करने के बाद भी इसका हालत क्या है। देखिए बिल्कुल एक वाइट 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 सा परत जम गया है गाड़ी के ऊपर। कहीं पे भी ऐसा मतलब जहाँ पे भी आप नज़दीक से हम लोग कैमरा लेके जा रहे हैं वो ब्लैक ब्लैक एंड वाइट का एक जैसे कॉम्बिनेशन सा दिख रहा है। सॉल्ट एक अपना ऐसा सरफेस बना दिया है जो मतलब ऐसे नॉर्मल वॉश से तो गया नहीं है। तो अब इसको हम लोग पॉलिश करेंगे और इस पॉलिश में हम लोग दो कंपाउंड यूज़ करेंगे, एक हैवी हैवी कंपाउंड, एक एक्स्ट्रा हैवी कंपाउंड, एक हैवी कंपाउंड। उससे उसके उससे हम लोग इसका सरफेस रिस्टोर करेंगे। रिस्टोर करने के बाद इस पर एक प्रोटेक्शन लेयर लगाएंगे ग्राफाइन का, और उसके बाद फिर जो फाइनल आउटपुट होगा वो आप लोग देखिएगा। ये पॉलिश का भी एक टेक्निक होता है। बेसिकली जब आप पॉलिश पे जहाँ पे जहाँ पे गाड़ी में कर्व है, छोटे छोटे जहाँ पे पैनल पे कर्व है, वहाँ पे आप अगर छोटा पैड यूज़ करते हैं और मशीन का स्पीड उसके हिसाब से रखते हैं तो वो जो पॉलिश का जो आउटपुट आएगा, जो रिज़ल्ट आएगा वो बहुत बेटर आएगा। और जहाँ पे सरफेस चौड़ा है वहाँ पे आप चौड़ा पैड यूज़ कीजिए, और जहाँ पे छोटा है वहाँ पे छोटा पैड यूज़ कीजिए, ताकि वो जो कर्वेचर है, जो घुमा हुआ पार्ट है उसके उसके हिसाब से वो पैड भी घूम जाता है। तो ये अब polishing का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। जस्ट सी, उसके बाद फाइनल आउटपुट देखते हैं।
ये मैं ये बोल रहा था, जैसे डोर के पास कर्व है और छोटा सा स्पेस है, यहाँ पे छोटा पैड यूज़ कर रहे हैं तो वो उस, वो बस उसी कर्व के अंदर अंदर ही मूव करेगा। एंड यहाँ पे यहाँ पे चौड़ा पार्ट है तो यहाँ पे फिर हम लोग चौड़ा पैड यूज़ कर रहे हैं, सिक्स इंच का पैड यूज़ कर रहे हैं। तो ये प्रोफेशनलिज्म जो डिटेलर होते हैं वो उनको ये सारा आइडिया होता है और उसी हिसाब से काम होता है, इसलिए शायद प्राइसिंग भी थोड़ा होता है। तो बहुत लोग बोलते हैं कि आपका प्राइस ज़्यादा है, लेकिन बेसिकली अगर आप काम देखेंगे तो हम लोग का प्राइस बिल्कुल ज़्यादा नहीं है। काम के हिसाब से हंड्रेड एंड टेन परसेंट चीप है हम लोग। ये हम मैं दावे के साथ कह सकता हूँ क्योंकि मैं डिटेलिंग में हूँ, मुझे पता है लोग और कितना चार्ज कर रहे हैं और हम लोग क्या चार्ज कर रहे हैं, क्योंकि ये मेरा अपना खुद का यूनिट है। I am not a franchisee anybody. ये मेरा खुद का अपना डेवलप किया हुआ सारा सिस्टम है और मैंने खुद इसका ट्रेनिंग लिया है। तो एक एक चीज़ को हम लोग जानते हैं और उसी हिसाब से काम करते हैं और बहुत बेटर रिज़ल्ट देने का कोशिश करते हैं और रिज़ल्ट अच्छा आता है। आप कभी जाके हमारे गूगल में रिव्यू भी देखिए तो आपको पता चलेगा कि हम लोग किस तरह का काम करते हैं। तो प्लीज़ आपको किसी भी मतलब फ्रॉम ए टू जेड कोई भी गाड़ी से रिलेटेड काम हो तो आप हमारे आउटलेट को विज़िट कीजिए, हमें मौका दीजिए, हम हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपको सेटिस्फैक्शन सेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट देंगे। Thanks for watching.